Hello and welcome to GS vaarta। GS vaarta में आज से पॉलिटी की लेक्चर सीरीज शुरू की जा रही है। इसमें सबसे पहला टॉपिक जो है हमारा है constitution. indian constitution में सबसे पहले हम पढ़ेंगे preamble of the constitution. Constitution को डिटेल में जानने से पहले हमें सबसे पहले preamble को जानना जरूरी है कि what is preamble of the constitution all about. तो ये जानते हैं what is preamble, क्यों है इतना इंपॉर्टेंट preamble को पढ़ना। ठीक है, preamble क्या है हमारे constitution का? preamble से हम क्या समझते हैं? It refers to the introduction और प्रीफेस ऑफ the constitution. ठीक है, हमारे constitution का जो preamble है वो हमारे उसके इंट्रोडक्शन के बारे में बताता है। इंट्रोडक्शन की देखिए, सबसे पहली चीज हम constitution को हम डिटेल में जाने, उससे पहले हमें उसके इंट्रोडक्शन के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, किसी भी अगर पर्सन के बारे में अगर आपको जानना हो डिटेल में, सबसे पहले उसका फर्स्ट इंप्रेशन क्या होता है? इंट्रोडक्शन होता है। तो इंट्रोडक्शन के बारे में बताता है हमें preamble. प्रीफेस, ठीक है, हिंदी में इसे प्रस्तावना कहते हैं, प्रस्तावना भी कहते हैं इसे। ठीक है, तो इसके इंट्रोडक्शन के बारे में देखिए, first impression is the last impression कहा जाता है। ठीक है, preamble में वो सब कुछ होगा, ठीक है, जो constitution के बारे में, जिससे आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाए। ठीक है, सब कुछ होगा, वो डिटेल में जानेंगे अभी आ, आगे आने वाली स्लाइड्स में। तो देखिएगा, अब देखिए इसमें क्या लिखा है, इसमें समरी भी लिखी है, समरी और essence of the constitution. ठीक है, उसकी समरी है, सार जिसे हम बोलते हैं। ठीक है, constitution का सार हमें, हमें उसके preamble से मिल जाएगा। ठीक है, प्रस्तावना से मिल जाएगा। ठीक, अच्छा है। उसके बाद देखिए क्या है कि constitution को एक बार अमेंड किया गया है, ठीक है, बदलाव किया गया इसमें forty second constitutional amendment act 1976 में, जिसमें तीन नए वर्ड जोड़े गए, जिसमें socialist, secular एंड integrity. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं ये। ठीक है, इनको डिटेल में जानेंगे आगे आने वाली आने वाली स्लाइड्स में। ठीक है, हमारा जो constitution, देखिए जो preamble है, ये फीचर जो है सबसे, देखिए सबसे पहले जो है वो कौन से, किस constitution से लिया गया था? ये अमेरिकन constitution ने शुरू किया है सबसे पहले। ठीक है, preamble क्या वेरियस कंट्रीज में जो है अपने अपने constitution है, सबसे पहले preamble की शुरुआत अमेरिकन constitution से हुई। अमेरिकन constitution में सबसे पहले preamble पाया गया। नेक्स्ट is, देखिए कीवर्ड्स कौन कौन से हैं। देखिए preamble में कई कीवर्ड्स, कीवर्ड जो हैं वो लिखे गए हैं। ठीक है, तो इन कीवर्ड्स को जान लेते हैं, जिससे हमें क्या होगा, बेहतर अंदाजा हो पाएगा कि preamble क्या कहना चाहता है हमसे। तो इसमें जो कीवर्ड्स है, सबसे पहला वर्ड है इसमें sovereign, socialist, secular, democratic, republic, justice, liberty, equality and fraternity. इनको डिटेल में जान लेते हैं जरा, ये क्या है इनका मीनिंग। ठीक है, sovereign, what is sovereignty all about? One second, yes, sovereignty कहती है, देखिए sovereignty क्या कहती है, देखिए sovereign नेशन क्या होता है। देखिए what the sovereign implies that India is neither dependent. जैसे इंडिया की बात करें तो India is neither dependency nor a dominion of any other nation but independent state. देखिए sovereign कंट्री क्या होती है, जो ना किसी पर डिपेंडेंट हो, ठीक है, किसी पर निर्भर ना हो, ठीक है, नॉर अ डोमिनियन। डोमिनियन का मीनिंग होता है कि इसके ऊपर, जैसे मान लीजिए कोई कंट्री है, ए कंट्री है, तो इसके ऊपर कोई दूसरी कोई अथॉरिटी ना हो, ठीक है, ऐसी कंट्री जिसके ऊपर कोई ऊपर अथॉरिटी होती है उसको हम बोलते हैं डोमिनियन। ठीक है, डोमिनियन, ऊपर कोई अथॉरिटी जो इसको बताए कि किस तरीके से उसने अपने अफेयर्स को कंटिन्यू करना है। ठीक है, अगर ए कंट्री अपने डिसीजन खुद नहीं ले पाती और इसको कोई, ठीक है, बी।
ठीक है, बी नाम की कोई चीज़ है या अथॉरिटी है, ठीक है, वो बता रही है इसको किस तरीके से उसको अफेयर, अपने अफेयर्स को कंटिन्यू करना है, तो that country is a dominion country, ठीक है। और इंडिपेंडेंट होना, तो ये sovereign कंट्री क्या होती है, वो ना किसी पर डिपेंडेंट रहती है, ना वो किसी, ना वो किसी के डोमिनियन है किसी अनदर नेशन की, वो क्या है, इंडिपेंडेंट स्टेट है, क्या है, इंडिपेंडेंट है वो। उसके बाद देखिए there is no authority above it, उसके ऊपर कोई अदर अथॉरिटी नहीं होगी, ठीक है, उस ए के ऊपर कोई बी नाम की अथॉरिटी नहीं होगी, ठीक है। And it's, it is free to conduct its own affairs both internal and external, ठीक है, वो फ्री होगी अपने अफेयर्स को कंडक्ट करने में, ठीक है, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी, दोनों वर्ड, ठीक है। इंटरनल मैटर्स भी वो खुद ही संभाल लेगी, एक्सटर्नल भी खुद संभाल लेगी। जैसे इंडिया क्या है, अपना sovereign नेशन है, इंडिया के ऊपर कोई अथॉरिटी नहीं है, इंडिया को क्या है, अपने इंटरनल मैटर्स भी वो खुद ही सॉल्व करेगा, एक्सटर्नल भी वो खुद, खुद डिसीजन लेगा। तो India is a sovereign nation. तो हमारे preamble कहता है कि इंडिया क्या है, sovereign नेशन है। सेकंड है उसमें जो वर्ड वो है socialist. socialist क्या है, देखिए जो इंडियन ब्रांड है सोशलिज्म का, वो democratic सोशलिज्म है, ठीक है, वो कम्युनिस्टिक सोशलिज्म नहीं है, ठीक है, दोनों में अंतर है, कम्युनिस्टिक सोशलिज्म और democratic सोशलिज्म में दोनों में अंतर है। अब देखिए कम्युनिस्टिक सोशलिज्म क्या कहता है, कम्युनिटिक, कम्युनिस्टिक सोशलिज्म को ही हम स्टेट सोशलिज्म कहते हैं। इसका मीनिंग होता है, देखिए स्टेट सोशलिज्म में क्या होता है कि जो जितने भी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, ठीक है, जैसे कम जो भी means of production and distribution है, ठीक है, जो भी जैसे कह सकते हैं आप जहाँ भी प्रोडक्शन होता हो, ठीक है, कोई भी अगर, ठीक है, कहीं भी प्रोडक्शन हो रहा है किसी भी चीज़ का, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज का, ठीक है, कोई भी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, ये सब कुछ किसके हाथ में होता है, ये गवर्नमेंट के हाथ में होता है, ठीक है, गवर्नमेंट के हाथ में होता है। यहाँ पर नेशनलाइजेशन है, यहाँ पर नेशनलाइजेशन मतलब सरकार का है, ठीक है, नेशनलाइजेशन है इन सब मीन्स का, प्रोडक्शन का भी और डिस्ट्रीब्यूशन भी कौन करेगा, गवर्नमेंट करेगी, ठीक है, जैसे गवर्नमेंट करेगी, ठीक है। और वहाँ प्राइवेट सेक्टर नहीं होता है। ऐसी जैसे चाइना में हम देखते हैं, चाइना में क्या है, ठीक है, ज़्यादातर आप देखिए नेशनलाइजेशन है चीज़ों का, ठीक है, सरकारें संभालती हैं वहाँ प्रोडक्शन भी डिस्ट्रीब्यूशन भी। तो ऐसी जगहों पर क्या है, कम्युनिस्टिक सोशलिज्म, वहाँ क्या है कम्युनिस्टिक सोशलिज्म कहते हैं उसको। लेकिन इंडिया में क्या है, democratic सोशलिज्म। democratic सोशलिज्म होता है जहाँ पर मिक्स्ड इकोनॉमी पे विश्वास रखते हैं। मिक्स्ड इकोनॉमी क्या होती है, जहाँ पर, जहाँ पर पब्लिक सेक्टर भी होगा और प्राइवेट सेक्टर भी होगा, दोनों साथ साथ चलते हैं। जैसे हम इंडिया में देखते हैं पब्लिक सेक्टर भी देखते हैं और प्राइवेट सेक्टर भी, दोनों ही साथ साथ चलते हैं, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर भी देखते हैं आप और पब्लिक सेक्टर दोनों ही। उसके बाद देखिए democratic सोशलिज्म से होगा क्या, उससे ये होगा, देखिए पॉवर्टी खत्म होगी, इग्नोरेंस खत्म होगा। पॉवर्टी आप पता है, आपको पता है गरीबी, इग्नोरेंस अज्ञानता जैसे हम बोलते हैं, डिजीज बीमारियां, इनइक्वलिटी, ठीक है, ये सब जो इनइक्वलिटी है सब ये क्या खत्म होंगी, ठीक है। सोशलिज्म मतलब समाज के बारे में सोचना, ये समझ लीजिए आप, ठीक है, समाज, ये समाज मेन होगा। सोशलिज्म में कौन होगा, समाज के बारे में सोचा जाएगा, इस तरीके की पॉलिसीज होंगी, ठीक है, उस तरीके इसको हम क्या बोलते हैं, सोशलिज्म कहते हैं। तो इससे क्या होगा, जब हम समाज के बारे में सोचेंगे तो क्या होगा, ये सारे इसके रिजल्ट होंगे ये, ठीक है, and poverty, ignorance, disease, inequality समाप्त होगी इससे, ठीक है। socialist, socialist स्टेट वो होता है। तो इंडिया क्या है, एक socialist स्टेट है।
थर्ड is secular. देखिए secular क्या है, यहाँ लिखा है, देखिए secular का मीनिंग क्या होता है। देखिए टर्म secular अभी बताया थोड़ी देर पहले आपको कि forty second constitutional amendment act 1976 में ऐड किया गया था। इसका देखिए इंडियन जो constitution है उसमें पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है सेक्युलरिज्म का। ठीक है, सेक्युलरिज्म भी देखिए पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है, नेगेटिव कॉन्सेप्ट। देखिए पॉजिटिव कॉन्सेप्ट हमारे इंडिया में पाया जाता है। ठीक है, इंडिया में क्या है, पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। जो वेस्टर्न नेशंस हैं, ठीक है, वेस्टर्न कंट्रीज हैं, वेस्टर्न कंट्रीज हैं, वहां आपको नेगेटिव तो नेगेटिव सेक्युलरिज्म मिलेगा। देखिए पॉजिटिव सेक्युलरिज्म समझते हैं क्या कहते हैं। देखिए यहाँ क्या होता है, all religion in our country have the same status and support from the state. ठीक है, पॉजिटिव सेक्युलरिज्म में क्या कहते हैं कि सारे रिलीजन जो है उनको, उनका सेम स्टेटस है। स्टेटस क्या है, सेम है। ठीक है, चाहे वो कितना भी बड़ा रिलीजन है, उसको, उसके फॉलोअर्स कितने भी ज़्यादा हों, तो ऐसा नहीं होगा कि उसको ज़्यादा आंक लेंगे हम किसी दूसरे रिलीजन। ठीक है, एक्स, देखिए सब एक्स एंड वाई दो रिलीजन है, तो मान लीजिए एक्स के फिफ्टी फॉलोअर्स हैं, इसके टेन ही फॉलोअर्स हैं, तो इसको क्या हुआ, इसको कहीं भी कम नहीं आंका जाएगा। ठीक है, इसको कहीं भी कम नहीं आंका जाएगा, दोनों क्या है, इक्वल सेम स्टेटस होंगे दोनों का, ये कहना चाह रहा है। ठीक है, पॉजिटिव सेक्युलरिज्म ये कहता है। ठीक है, और स्टेट का भी इक्वल सपोर्ट मिलेगा, same status and support from the state. ऐसा नहीं होगा कि स्टेट जो है वो एक खास रिलीजन को क्या सपोर्ट कर रही है, एक्स्ट्रा सपोर्ट, सबको अगर सपोर्ट है तो सबको होगा, एक्स को भी उतना ही होगा, वाई को भी उतना होगा। तो ये पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है सेक्युलरिज्म का। नेगेटिव कॉन्सेप्ट में क्या कहते हैं कि जो रिलीजन है, नेगेटिव कॉन्सेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म में होता है कि रिलीजन और स्टेट दोनों का क्या है, वो सेपरेशन है। क्या होता है, रिलीजन और स्टेट दोनों ही अलग हैं। ठीक है, कोई रोल नहीं होगा स्टेट का रिलीजन में, कोई रोल नहीं होगा। आई बात समझ में आपको? यहाँ पर क्या है, स्टेट का रोल इतना है कि सेम स्टेटस देने में, और दूसरा क्या है, सपोर्ट जो होगा सेम होगा सारे इसका। वहाँ वेस्टर्न नेशन में क्या होता है, रिलीजन और स्टेट बिल्कुल अलग, स्टेट कभी भी क्या रिलीजन की बात नहीं करेगा, ये है वहाँ। ठीक है, ये सेक्युलरिज्म है। तो इंडिया क्या है, secular स्टेट है, जहाँ सारे धर्मों को समान भाव से देखा जाता है। democratic नेशंस क्या है, देखिए democratic नेशन हमें डेमोक्रेसी एक सबसे बेहतरीन डेफिनेशन हम पढ़ा करते थे। ठीक है, government for the people by the people, ठीक है, गवर्नमेंट फॉर पीपल, ठीक है, तो यहाँ कौन है, बाय द पीपल, ठीक है, ठीक, ये फॉर द, अब देखिए यहाँ वर्ड क्या इंपॉर्टेंट है, पीपल, यहाँ लोगों की सरकार, तो क्या होगा, सुप्रीम पावर किसके पास होगी, पीपल के पास होगी। तो ये ध्यान रखिएगा, democratic पॉलिटी क्या होती है, जहां पर सुप्रीम पावर किसके पास होती है, पीपल के पास, लेकिन लोगों के पास पावर होती है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो democratic नेशन ये होता है, यहाँ पर क्या पीपल, लोगों के पास जो पावर होती है, सुप्रीम पावर। उसके बाद देखिए republic क्या होता है। republic क्या है, democratic पॉलिटी को भी हमने दो तरीके से बांट रखा है। एक democratic पॉलिटी क्या होती है, दो तरीके से बांटती है, इसमें हम उसको मोनार्की और republic. अब देखिए मोनार्की क्या होती है, मोनार्की क्या होता है, जहां पर हेड ऑफ स्टेट क्या होगा, हेड ऑफ स्टेट जो होगा, ठीक है, वो क्या होगा, वो उनका हेरिडिटरी होगा। क्या होगा, हेरिडिटरी। ठीक है, जैसे राजा का बेटा राजा बनेगा, ये वाला फॉर्मूला, राजा का बेटा राजा बनेगा, राजा। ये कौन है? ये कहाँ होता है? ऐसा मोनार्की में होता है, ठीक है, मोनार्की में होता है, जो यहाँ पर लिखा है मोनार्की। तो जो democratic पॉलिटी, एक तो मोनार्की होती है और एक republic होता है। और republic क्या है देखिए, हम क्या है, हमारी कंट्री क्या है, इंडिया क्या है, republic. तो इंडिया में क्या होता है, हेड ऑफ स्टेट क्या है, इलेक्टेड होता है। इंडिया में क्या होता है, हेड ऑफ स्टेट होता है इलेक्टेड, हेड ऑफ स्टेट होगा इलेक्टेड। अब इलेक्टेड मतलब जैसे हमारे प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट क्या है, हमारे हेड ऑफ स्टेट है, तो प्रेसिडेंट क्या है, हमारे इलेक्टेड है, ठीक। तो इस तरह तो republic का मीनिंग क्या होता है कि India has an elected head called the president, और कितने साल के लिए इलेक्टेड होते हैं, फाइव ईयर्स के लिए इलेक्टेड होते हैं, और वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं, ठीक है। ये republic का मीनिंग ये होता है। यहाँ पे हेड ऑफ स्टेट क्या होगा, इलेक्टेड होगा। नेक्स्ट वर्ड इज justice. अब देखिए justice क्या कहता है, देखिए justice भी देखिए, term justice in the preamble embrace three distinct forms. देखिए तीन तरीके की justice की बात हो रही है, सोशल, इकोनॉमिक, सोशल हो गया, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल justice, ये तीन justice की बात हो रही है, जिसको कि किस तरीके से इंश्योर करता है हमारा constitution, किस तरीके से इंश्योर करेगा, फंडामेंटल राइट्स के थ्रू इंश्योर करेगा और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के थ्रू इंश्योर करेगा, ठीक है। ये इनसे क्या होगा, आपका justice जो होगा वो देश में बना रहेगा, ठीक है। अब देखिए सोशल justice क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है सोशल justice का होना। क्या है देखिए, सोशल justice कहता है कि equal treatment of all citizen without any social distinction based on caste, colour, race, religion, section, so on, ठीक है। सभी का इक्वल ट्रीटमेंट होगा, कि किसी को खास तरीके का ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा, सबको क्या होगा, इक्वल ट्रीटमेंट मिलेगा, ठीक है। कोई सोशल डिस्टिंक्शन नहीं होगा, किस बेस पे, उनकी कास्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है, कलर के अकॉर्डिंग, रेस, रिलीजन, सेक्स, ठीक है, इनके बेसिस में क्या होगा, कोई डिस्टिंक्शन नहीं होगा। आई बात समझ में आपको, इक्वल ट्रीटमेंट होगा सभी का, ये सोशल justice कहता है। इकोनॉमिक justice क्या कहता है देखिए, इकोनॉमिक justice में क्या है, किसी का भी भेदभाव नहीं होगा, non discrimination between people on the basis of economic factor, ठीक है। इकोनॉमिक फैक्टर कोई भी ऐसी अड़चन नहीं पैदा करेगा, ठीक है, भेदभाव नहीं होगा। कोई गरीब हो तो उससे क्या हो, भेदभाव नहीं होगा, ठीक है। कोई गरीब अगर हो तो उससे क्या होगा, उसको नॉन डिस्क्रिमिनेशन, उसके लिए क्या होगा, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए उसके लिए, ठीक है, उसके इकोनॉमी के, इकोनॉमिक फैक्टर के हिसाब से, ठीक है। अगर उसके पास पैसा नहीं तो ऐसा नहीं उसके, उसके साथ भेदभाव हो, तो इकोनॉमिक justice ये कहता है। उसके बाद है पॉलिटिकल justice. पॉलिटिकल justice क्या कहता है देखिए, implies it all citizen should have equal political rights, सभी क्या इक्वल पॉलिटिकल राइट्स होते हैं, वोटिंग राइट जिसे हम कहते हैं, वोटिंग राइट होने चाहिए सबके पास, ठीक है, इक्वल पॉलिटिकल राइट्स हैं, जितने ही पॉलिटिकल राइट्स हैं होते हैं, ठीक है, वोटिंग करने का मेन ये है। Equal access to all political offices, ठीक है, किसी भी ऑफिस में वो, ठीक है, एक्सेस है उनका, ठीक है, कोई भी अगर पब्लिक ऑफिस है, पॉलिटिकल ऑफिस है, तो वहाँ पर क्या उनका एक्सेस बहुत, ठीक है, होना चाहिए, सबका इक्वल एक्सेस होना चाहिए, कोई भी आ सकता है यहाँ, किसी की भी एंट्री हो सकती है। Equal voice in the government, ठीक है, गवर्नमेंट में क्या है, सबका इक्वल वॉइस होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या कहता है, पॉलिटिकल justice क्या है। तीन तरीके की justice की बात हो रही है, justice, ठीक है, हमारे preamble के जो justice में लिखा है, preamble में justice वर्ड है, वो तीन तरीके की justice की बात कर रहा है, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल, ये तीन रहे। नेक्स्ट इज liberty. देखिए liberty क्या है, देखिए liberty रही अपनी, एक सेकंड दीजिएगा, हाँ देखिए liberty.
हाँ, liberty क्या कहते हैं देखिए, liberty क्या कहती है, अब liberty में क्या है देखिए, mean absence of restraint on the activities of the individual, ठीक है, कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए किसी भी एक्टिविटी में, किसी भी इंडिविजुअल की उसकी एक्टिविटी में रोक टोक नहीं होनी चाहिए। And at the same time उसके साथ साथ क्या होना चाहिए, प्रोवाइडिंग अपॉर्चुनिटीज और the develop for the development of individual personalities, ठीक है। एक तो उसकी एक्टिविटी में कोई रिस्ट्रेंट नहीं होनी चाहिए, रुकावट नहीं होनी चाहिए किसी भी पर्सन की एक्टिविटी में, क्या रुकावट नहीं होनी चाहिए। liberty में क्या है, रुकावट नहीं होनी चाहिए, ठीक है, उसकी एक्टिविटी। साथ ही साथ क्या होना चाहिए, उसको उसके उसकी पर्सनैलिटी को डेवलपमेंट करने के लिए अपॉर्चुनिटीज क्या होनी चाहिए, अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए, ये एक liberty कहती है, ठीक है। उसकी पर्सनैलिटी को डेवलपमेंट के लिए अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए और रुकावट नहीं होनी चाहिए उसके कोई काम में, ठीक है, ये liberty कहती है। अब देखिए liberty का कॉन्सेप्ट आया कहाँ से, liberty equality और fraternity का जो कॉन्सेप्ट है ये कहाँ से आया, ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन से आया, 1789 से 1799 के बीच में चली, ठीक है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन हो गया। Next is liberty, sorry equality. अब equality क्या है, equality means absence of special privileges to any section of the society and the provision of adequate opportunities for all individuals without any discrimination. देखिए कोई स्पेशल प्रिविलेज नहीं होगा किसी भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी। जैसे मान लीजिए कोई सेक्शन ऑफ सोसाइटी, जैसे ए सोसाइटी है, ये ए और बी दो सोसाइटी सेक्शन ऑफ सोसाइटी है, ठीक है, ये यहाँ कुछ लोग रहते हैं या बी, तो यहाँ पर क्या होना है, किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिलना चाहिए, ठीक है, कोई खास तरीके का स्पेशल प्रिविलेज, ठीक है, स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिलेगा, ठीक है, नहीं मिलेगा, इन किसी को भी नहीं मिलेगा, ठीक है, स्पेशल प्रिविलेज। कि स्पेशल प्रिविलेज का मतलब है कोई खास ट्रीटमेंट ना हो इनका, जैसे ए को हम जो है, हम जो है कहीं एंट्री दे दें और दूसरे बी को ना दें, ठीक है, ऐसा ना हो बी को किसी काम से रोका जाए ए को करने दे रहे हैं, तो ऐसा कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, सबको बराबरी से देखा जाएगा। उसके बाद क्या है, अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, सबके पास क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, कोई बिना भेदभाव के क्या हो, सबके पास क्या होनी चाहिए, अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए, ये रहा। उसके बाद देखिए fraternity, fraternity क्या कहते हैं, सेंस ऑफ ब्रदरहुड, ठीक है, fraternity mean sense of brotherhood, ठीक है, भाईचारे की भावना होनी चाहिए। तो क्या हो रहा है, भाईचारे की भावना जो है हमारे constitution किस तरीके से इंश्योर करता है, वो करता है सिंगल सिटीजनशिप, सिंगल सिटीजनशिप मिलती है हमारे कंट्री में, तो क्या है, fraternity भाईचारा बना रहता है उसमें, ठीक है। अब देखिए, और देखिए साथ में फंडामेंटल ड्यूटीज़ भी जो है इंश्योर करती हैं आर्टिकल 51 ए में, क्या it shall be the duty of every citizen of India to promote harmony and the spirit of common brotherhood among all the people, ठीक है। देखिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी जो आर्टिकल 51 ए में दी गई हैं, ठीक है, ये भी क्या करता है, बा, बात करता है कि हमारी सबकी ड्यूटी है कि क्या होना चाहिए, सम, समाज में क्या होना चाहिए, हारमोनी बनी रहनी चाहिए, स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड बना रहना चाहिए, भाईचारा बना रहना चाहिए, ठीक है। ये सारे जो वर्ड्स है अपने preamble में, ये सारे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी। Now for the GS VAARTA viewers, if you are liking our content, please like, share and subscribe. Thank you so much.